तो महाराष्ट्र विधानसभा का विशेष सत्र आज बुलाया गया है, जिसमें सारे विधायक पहुंच रहे हैं शपथ ग्रहण करने के लिए। devendra fadnavis पहुंचे हैं, Ajit Pawar पहुंचे हैं और ये जो तस्वीरें आप इस समय देख रहे हैं, ये लाइव तस्वीरें महाराष्ट्र की विधानसभा से हम आपको दिखा रहे हैं, जहां शपथ ग्रहण शुरू हो चुका है।
श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडेन.
विधायकों को पद और गोपनीयता की शपथ इस समय दिलाई जा रही है। पृथ्वीराज चौहान को आप देख रहे थे, पूर्व मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता
विखे पाटील.
डॉक्टर नितीन काशीनाथ राऊत, श्रीमती वर्षा एकनाथ गायकवाड, श्रीयुत बबनराव दत्तात्रय लोणीकर यादव.
मी राधाकृष्ण एकनाथराव विखे पाटील विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडेन.
राधाकृष्ण विखे पाटिल इस समय शपथ ले रहे हैं। दूसरी तरफ हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं शपथ ग्रहण से कुछ देर पहले की तस्वीर है, जब सुप्रिया सुले पूरे समय बाहर खड़े होकर स्वागत करती रही उन तमाम विधायकों का जो आज शपथ ग्रहण करने के लिए विधान भवन पहुंचे हैं, और इसी दौरान उन्होंने स्वागत किया अजित पवार का भी।
मी डॉक्टर नितीन काशीनाथ राऊत विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने गांभीर्यपूर्वक प्रतिज्ञा करतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाल्या अशा भारतीय संविधानाबद्दल श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
हालांकि अजित पवार उस तरीके से मुस्कुराते नहीं दिखे जिस तरीके से सुप्रिया सुले ने गर्मजोशी से उनका स्वागत किया। जितनी गर्मजोशी से अजित पवार का स्वागत किया सुप्रिया सुले ने, उतनी ही गर्मजोशी से devendra fadnavis का भी स्वागत किया। तो ये सीधी तस्वीरें आप जो देख रहे हैं महाराष्ट्र विधानसभा के अंदर की तस्वीरें।
मी वर्षा एकनाथ गायकवाड विधानसभेच्या सदस्य म्हणून निवडून आले असल्याने गांभीर्यपूर्वक प्रतिज्ञा करते की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा
वर्षा एकनाथ गायकवाड़ इस समय शपथ ग्रहण कर रही हैं। दूसरी तरफ बाहर जब devendra fadnavis पहुंचे, मीडिया ने घेर लिया फडणवीस को, उनसे सवाल जवाब करने की कोशिश की, लेकिन फडणवीस ने ज्यादा बात नहीं की किसी के साथ।
भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक.
मगर दिलचस्प थी वो तस्वीर जब सुप्रिया सुले से उनका सामना हुआ, क्योंकि जैसे ही विधान परिषद के भवन के अंदर, माफ कीजिए, विधान भवन के अंदर आप devendra fadnavis गए, सामने
जय हिंद.
जयकुमार रावण,
सुप्रिया सुले सभी विधायकों का स्वागत कर रही थी खड़े होकर, और devendra fadnavis का भी उन्होंने हाथ जोड़कर अभिनंदन किया, अभिवादन किया, स्वागत किया, जिसका जवाब
संजय श्रीराम.
मी
devendra fadnavis ने भी उसी तरीके से हाथ जोड़कर दिया।
बबन दत्तराव लोणीकर विधानसभेला निवडून आलेला सदस्य म्हणून ईश्वर साक्ष शपथ घेतो, गांभीर्यपूर्वक प्रतिज्ञा करतो. कायद्याद्वारे प्रस्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठेपूर्वक पार पाडीन.
मी एकनाथ संभाजी शिंदे विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
डॉक्टर सुरेश भाऊ दगडू खाडे, श्री जितेंद्र सतीश आव्हाड, श्रीयुत अब्दुल सत्तार अब्दुल नबी.
मी.
मी जयकुमार जितेंद्र सिंग रावल विधानसभेच्या सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
तो ये सारी तस्वीरें एक साथ आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर। एक तरफ शपथ विधायकों को लाइव दिलाई जा रही है, दूसरी तरफ हम आपको दिलचस्प तस्वीरें आज सुबह की दिखा रहे हैं जब सुप्रिया सुले ने बाहर स्वागत किया सभी विधायकों का और उसी दरमियान स्वागत किया उन्होंने आदित्य ठाकरे का भी।
जय खानदेश, जय महाराष्ट्र, जय भारत.
उसी दरमियान उनका सामना हुआ अजित पवार से भी और अजित पवार को भी गले लगकर उन्होंने स्वागत किया, तस्वीर भी खिंचाई उनके साथ, मीडिया कैमरों के लिए पोज भी किया और devendra fadnavis का भी सुप्रिया सुले ने उसी गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। तो ये तीनों अलग अलग तस्वीरें आज की।
डॉक्टर सुरेश
ये लंबी लड़ाई के बाद आखिरकार महाराष्ट्र में शिवसेना को अपना मुख्यमंत्री बनाने में कामयाबी मिली है।
विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगेन.
पहला मुख्यमंत्री ठाकरे परिवार से महाराष्ट्र को मिलेगा और इसमें आदित्य ठाकरे की भी अहम भूमिका मानी जा रही है।
भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखेन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडेन.
इसके साथ ही साथ उद्धव ठाकरे कल शाम को 6:40 पर शपथ ग्रहण करेंगे, लेकिन आज विधायकों को महाराष्ट्र विधानसभा में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई जा रही है। सदन का यह विशेष सत्र आज बुलाया गया है। प्रोटेम स्पीकर Kalidas Kolambkar इस समय विधायकों को
श्रीयुत संभाजी दिलीपराव निलंगेकर पाटील,
मी अब्दुल सत्तार अब्दुल नबी विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो.
शपथ दिला रहे हैं
अल्लाह साक्ष शपथ घेतो की
और पवार परिवार ने इस शपथ ग्रहण के पहले एक तरीके से एकजुटता को दिखाने की कोशिश की है।
गांभीर्यपूर्वक. हे डबल करायचं, सॉरी, हे डबल होत जाईल.
कल रात को अजित पवार 3 दिन चले ड्रामे के बाद आखिरकार शरद पवार के घर पहुंचे थे और उसी समय पवार परिवार की तरफ से कह दिया गया था कि अजित पवार परिवार का हिस्सा है, परिवार में उनको लेकर किसी भी तरह की कोई कड़वाहट नहीं है।
हे पार्टी इधर से उधर आने के लिए ऐसा नहीं है. मी अब्दुल सत्तार अब्दुल नबी अल्लाह,
और इसी का संकेत आज सुप्रिया सुले ने भी सुबह विधानसभा परिसर में देने की कोशिश की जब उन्होंने अजित पवार का स्वागत किया।
तुम्ही सर्व मला डिस्टर्ब करू नका. मी अब्दुल सत्तार अब्दुल नबी विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो. अल्लाह साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झालेल्या अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन. आदाब, सलाम, राम राम, जय भीम, जय हिंद.
श्रीयुत गिरीश दत्तात्रय महाजन,
Abdul Sattar ने शपथ ली, जय भीम जय हिंद का नारा लगाते हुए। और आज की तस्वीरें काफी कुछ कहती हैं एनसीपी के आने वाले दिनों के लिए भी। सुप्रिया सुले को देखकर इस बात का अंदाजा अब मिलता है कि शरद पवार ने अपनी राजनीतिक विरासत, ऐसा लगता है, सुप्रिया सुले को सौंपने का मन पूरी तरह से बना लिया है।
मी गिरीश दत्तात्रय महाजन विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा आणि निष्ठा बाळगीन.
खासतौर पर इस पूरे घटनाक्रम के बाद यह माना जा रहा है कि राजनीतिक तौर पर एनसीपी के भीतर अजित पवार ने खुद को कमजोर कर लिया है।
भारताची सार्वभौमता आणि एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
सामना ने आज जो संपादकीय लिखा है, उन्होंने हालांकि निशाना पूरी तरह से बीजेपी पर साधा है, लेकिन इशारों इशारों में अजित पवार पर भी तंज कसा है, ये कहते हुए कि आखिरी वक्त में अजित पवार ने अपना वस्त्रहरण रोक लिया, लेकिन बीजेपी के कपड़े पूरी तरह
रविशेष पाटील, श्री सुभाष सुरेशचंद्र देशमुख,
मी संभाजी दिलीपराव पाटील निलंगेकर विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहेत अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन.
से उतर गए।
भारताची सार्वभौमता, एकात्मता व उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडेन.
ये सत्र आज होना था, वैसे भी होना था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में कल यह फैसला दिया गया था कि आज सदन का सत्र बुलाया जाए, सभी विधायकों को शपथ दिलाई जाए और प्रोटेम स्पीकर आज शाम को फ्लोर टेस्ट करा लें। उसके पहले ही कल दोपहर 3:30 बजे devendra fadnavis ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें औपचारिक तौर पर इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया, यह कहते हुए कि अजित पवार ही हमारे साथ नहीं रहे तो फिर हम सरकार आगे शक्ति परीक्षण में कैसे
मी प्राचार्य डॉक्टर अशोक रावजी उईके विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो.
गणपत गायकवाडनी सुद्धा यावं.
ले जा सकते हैं। और उसी के साथ तस्वीर बदल गई।
ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन.
शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस ने देर शाम उद्धव ठाकरे को औपचारिक तौर पर अपना नेता मानते हुए राज्यपाल के पास प्रस्ताव भेज दिया और कल शाम को 6:40 पर यानी कि 28 नवंबर को उद्धव ठाकरे को बतौर मुख्यमंत्री शपथ दिला दी जाएगी।
भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे मी कर्तव्य हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
माना जा रहा है कि उनके साथ उप मुख्यमंत्री भी शपथ लेंगे। दो उप मुख्यमंत्री इस सरकार में हो सकते हैं उद्धव ठाकरे के साथ।
ॲडव्होकेट आशिष बाबाजी शेलार, चंद्रकांत दादा
कल शिवाजी पार्क में यह शपथ ग्रहण समारोह होगा।
मी
मी गणपत कारू गायकवाड विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो आहे. ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की गांभीर्यपूर्वक प्रतिज्ञा करतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा निष्ठा बाळगीन. भारताची सार्वभौमता व एकात्मता का उन्नत राखीन आणि जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
105, 105.
मी.
मी सुभाष सुरेशचंद्र देशमुख विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडेल.
विजय शांततेने बसावं.
नमस्कार.
मी ॲडव्होकेट आशिष शेलार विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगेन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
श्री चंद्रकांत दादा बच्चू पाटील, श्री तानाजी जयवंत सावंत.
मी चंद्रकांत बच्चू पाटील विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो की असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन.
चंद्रकांत बच्चू पाटिल शपथ ग्रहण कर रहे हैं और इसके साथ साथ हम आपको दिखा रहे हैं दिन की तीन बड़ी तस्वीरें जब भाई बहन मिले।
भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
हालांकि सुप्रिया सुले से अजीत पवार की मुलाकात इसके पहले कल रात को भी हो चुकी है, जब अजीत पवार सिल्वर ओक यानी कि शरद पवार के घर पहुंचे थे देर रात। उस समय भी सुप्रिया सुले ने ही दरवाजे पर उनकी अगवानी की थी और आज जब विधानसभा पहुंचे हैं अजीत पवार शपथ लेने के लिए, तब भी उनकी अगवानी सुप्रिया सुले ने ही की है।
मी प्राध्यापक डॉक्टर तानाजी जयवंत सावंत विधानसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
सुप्रिया सुले लगातार वहां खड़ी रही।
जय हिंद, जय महाराष्ट्र.
सुप्रिया सुले लगातार बाहर दरवाजे पर खड़ी थी, सबका स्वागत किया उन्होंने, सबसे मिली।
गोवर्धन शर्मा, सुनील केदार, रणजित कांबळे.
आदित्य ठाकरे से कैसे मिली ये देखिए तस्वीर। आदित्य ठाकरे को आशीष दिया। अजीत पवार से कैसे मिली? अजीत पवार से मिलने के बाद मीडिया कैमरों के लिए बाकायदे पोज भी किया, क्योंकि जाहिर सी बात है हर व्यक्ति लगातार उनसे ये सवाल पूछ रहा होगा कि अजीत पवार की वापसी हो गई क्या, अजीत पवार का स्टेटस अब सरकार में क्या रहेगा। तो उन बहुत सारे सवालों का जवाब सुप्रिया सुले ने बिना कुछ कहे देने की कोशिश की। अजीत पवार के साथ उन्होंने बाकायदे एक फोटो ऑप दिया, घूमकर कैमरों की तरफ के तस्वीर ले लीजिए अच्छे से, ताकि ये मैसेज दूर तक जाए कि परिवार में अब सब कुछ ठीक ठाक है, अजीत पवार की घर वापसी हो गई है और परिवार ने उनको वापस स्वीकार भी कर लिया है।
कायद्याद्वारे स्थापित झाले अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा निष्ठा बाळगीन, भारतीय सार्वभौमता एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
ये शक अब हमेशा बना रहेगा, अजीत पवार अपनी मर्जी से गए थे या भेजे गए थे, क्योंकि ये कयास भी अब लगने लगे हैं कि कहीं अजीत पवार किसी रणनीति के तहत दूसरे खेमे में भेजे तो नहीं गए थे। बहरहाल वो सारी बातें अब पीछे छूट चुकी हैं और आगे है ठाकरे राज। जी हां, पहली बार ठाकरे परिवार का कोई नेता मुख्यमंत्री का पद महाराष्ट्र में संभालेगा। लंबी राजनीति शिवसेना की महाराष्ट्र में रही है, लेकिन इसके पहले कभी भी कोई नेता ठाकरे परिवार का मुख्यमंत्री नहीं बना है। यह पहला मौका होगा जब उद्धव ठाकरे कल बतौर मुख्यमंत्री शपथ लेंगे और बाला साहब ठाकरे का सपना पूरा करेंगे, ऐसा शिवसेना ने कहा है।
मी धर्मराव बाबा आत्राम विधानसभा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगेन.
कल की तस्वीर भी आप लोगों ने देखी होगी जब घर लौटने के बाद उद्धव ठाकरे ने बाला साहब ठाकरे की तस्वीर को हाथ जोड़कर नमन किया है।
भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
हालांकि बीजेपी लगातार ये सवाल उठा रही है।
जय सेवा, जय.
तीन पहिए की गाड़ी कहा बीजेपी के नेता devendra fadnavis ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस सरकार को, और तंज किया, देखते हैं कितने दिन ये सरकार चलेगी।
प्रकाश दादा
लेकिन जयंत पाटिल जो कि एनसीपी के विधायक दल के नेता चुने गए हैं अजित पवार के बाद, उनका दावा है कि यह गठबंधन 15 साल चलेगा कम से कम।
मी विजय नामदेवराव वडेट्टीवार विधानसभेचा सदस्य म्हणून शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन, भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन.
महाविकास अघाड़ी इस गठबंधन को नाम दिया गया है और जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक बाला साहब थोराट कांग्रेस से और जयंत पाटिल ही एनसीपी से, दो उप मुख्यमंत्री भी महाराष्ट्र में बनाए जा सकते हैं।
राव सोळंके.
तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, साथ ही सुनवाते हैं बातें भी जरा नेताओं की जो शपथ ग्रहण के लिए पहुंचे थे और शपथ ग्रहण के पहले जब मीडिया से सामना हुआ, सवाल जवाब हुए, तो उन्होंने क्या कहा।
अब वो तो जो है आज की जो है ये शपथ विधि के बाद जो है सारी बात तय होगी,
सर, जिस तरीके से हमने देखा कि पिछले 3 दिन तक एक सरकार रही जिसने आखिरकार इस्तीफा दे दिया फ्लोर टेस्ट के पहले ही, इस पूरे 3-4 दिन के घटनाक्रम पे क्या कहेंगे आप?
है ना। हाँ? अब ये क्या है कि ये पॉलिटिक्स है, इसमें ये सब ऊपर नीचे जो होता है इसी को तो पॉलिटिक्स कहते हैं।
सरकार के स्थायित्व को लेकर के सवाल खड़ा कर रहे हैं मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने ये कल कहा था कि 3 चक्के की सरकार है जो स्थायी नहीं होगी और जल्दी ही गिरेगी।
हाँ ठीक है, नई नई बात जब होती है तो मैं जब कहता हूँ, मैं चाहूँगा कि सबको शुभकामनाएं देनी चाहिए।
आपसे जानना चाहेंगे, किस आप गवर्नमेंट में पहले भी थे, लेकिन अब जो पार्टीज हैं वो चेंज हो रही है, कैसे आगे बढ़ाएंगे कार्यकाल?
बहुत अच्छे तरह से ये करेंगे। जो कोर्ट ने निर्णय दिया है, यानी संविधान बचा दिया है और इसी का फल है आज, और अच्छी तरह से काम करेंगे, लोगों का समाधान उसमें अंदर होगा, वो हमारा पहला एम होगा।
तो शिवसेना के लिए कहीं ना कहीं संघर्ष खत्म नहीं हुआ, एक एमएलए ने रेजिग्नेशन दिया है, क्या लगता है एक गवर्नमेंट स्टेबल रहेगी?
कोई नहीं संग किया अभी तक,
MLA Solanki का नाम आया था कि उन्होंने रेजिग्नेशन।
नहीं नहीं नहीं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं।
जबरदस्त तैयारी किए थे इसलिए हुआ। आप शपथ विधि लेने के लिए जा रहे हैं और कल हमारे मुख्यमंत्री जी शपथ विधि लेंगे और उनके संग हम भी ले लेंगे।
आज संघर्ष खत्म हो गया क्या सर शिवसेना के?
अब संघर्ष खत्म हो गया, आप तो जीत और खुशियां मनाना है दिवाली। हमने एकदम पक्का 100% पहली नहीं हुई, स्पेयर रखे पटाखे नहीं, वो तो उद्धव जी जो देंगे वो लेंगे। चलो।
जी,
एक हिंदी में
अभी तो काम करने की शुरुआत है और सबके आशीर्वाद, आपके प्यार ऐसे ही रहे। या
आज शपथ लेके विधायक बन जाएंगे क्या? क्या मंत्री बनने जा रहे हैं? मंत्री बनने जा रहे हैं भाई, मंत्री बनने जा रहे हैं कि पिताजी लेंगे सिर्फ शपथ?
पहला काम करें। या
और ये आज राज्य की जनता भी आज खुश है, हमारे तमाम शिवसैनिक खुश है कि हमारे पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे जी मुख्यमंत्री, इस राज्य के मुख्यमंत्री हो रहे हैं, हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है।
आपके लिए खुशी की बात है, लेकिन जो अजीत पवार है उनकी क्या भूमिका रहेगी सरकार में?
अभी ये अभी उनका शरद पवार साहब का मामला है और निश्चित रूप से ये इसके ऊपर आदरणीय शरद पवार साहब ही निर्णय लेंगे।
सभी अलग अलग विचारधारा वाले पक्ष है और ऐसी स्थिति में क्या कितने दिनों तक सरकार रह पाएगी?
अरे बाबा, ये सब देखो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के साथ ये सरकार बनी हुई है, बन रही है और इसलिए राज्य के जनता के हित के लिए काम करेगी। इसलिए ये सरकार बहुत मजबूत है। 170 के ऊपर आंकड़े हमारे पास है। एक मजबूत, एक स्टेबल गवर्नमेंट इस राज्य को मिलेगा और राज्य के हित में जो भी निर्णय है लेंगे।
तो सुना आपने, सारे नेता जो शपथ ग्रहण के पहले मीडिया से सामना हुआ तो अपनी अपनी बात कह रहे थे। दूसरी तरफ तस्वीर आज की सबसे दिलचस्प ये, जहां आदित्य ठाकरे से सुप्रिया सुले मिलती हैं और इसके अलावा अजीत पवार के साथ भी उनकी मुलाकात होती है। उस सारे सवालों का जवाब बिना कुछ कहे एक तस्वीर से देने की कोशिश करती हैं, जिसमें अजीत पवार को वो अपने साथ खड़ा कर लेती हैं और मीडिया कैमरों की तरफ मुंह घुमा लेती हैं कि देख लीजिए हम साथ साथ हैं। तो एक तरफ पवार परिवार की तरफ से अजीत पवार को लेकर यह संदेश देने की कोशिश और दूसरी तरफ शिवसेना के साथ नजदीकी, शिवसेना के साथ एक केमिस्ट्री, वो भी आदित्य ठाकरे और सुप्रिया सुले की मुलाकात में दिखाई देती है। और इस सब के बीच एक बड़ी खबर आ रही है, पी चिदंबरम से मिलने राहुल गांधी और प्रियंका गांधी पहुंचे हैं तिहाड़ जेल, जहां पी चिदंबरम बंद हैं। काफी लंबा समय पी चिदंबरम को इस समय हो चुका है, लगातार एक के बाद एक जमानत अर्जी उनकी टल रही है और आज राहुल गांधी और प्रियंका गांधी पी चिदंबरम से मिलने के लिए तिहाड़ जेल में पहुंच गए हैं। हालांकि यह कार्यक्रम कल ही तय हो गया था कि राहुल और प्रियंका जाएंगे, वो पी चिदंबरम से तिहाड़ जेल में मुलाकात करेंगे।